जी हाँ मित्रों, तो आज है 17 जनवरी सोमवार, यानी UPSC prelims को अभी चार महीने और उन्नीस दिन ही बाकी है। मुद्दा है कल रविवार और आज सोमवार Current Affairs में जाने लायक चीज़ें क्या थी। Economy के कुछ समाचार थे, भारत और ब्रिटेन के बीच Early Harvest Trade Agreement, फिर एक कुछ डिज़ाइन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम लेकर आई है electronics ministry, Compulsory Airbags छः सीट में लगाने होंगे। फिर Current Affairs दूसरे कुछ डिफेंस के New Army Uniform, polity ethics के कुछ समाचार। One by one we will see all this. Starting with economy. Economy में चल रहा है कि इंट्रीम ट्रेड एग्रीमेंट या Early Harvest Trade Agreement, वो ऐसी चीज़ की वैसे तो इंडिया और Britain free trade agreement sign करना चाहते हैं, मुक्त व्यापार समझौता, मतलब एक दूसरे के यहाँ से जो भी गुड्स एंड सर्विसेज का इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है उस पर कम टैक्स लगाया जाए या जीरो टैक्स लगाया जाए। लेकिन वो बड़ा सा अग्रीमेंट करने से पहले तो बहुत सारे नेगोशिएशन चलते रहेंगे, तो बड़ा समझौता बाद में करते हैं, पहले एक छोटा वाला समझौता कर लेते हैं, उसे हम कहते हैं Early Harvest Trade Agreement. उसमें बात ऐसी है कि जो हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट आयात निर्यात करते हैं उसमें करीब forty to sixty percent goods and services को अभी Early Harvest Trade Agreement में साइन करके उस पर कम टैक्स लगे या जीरो टैक्स लगे उसके इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे, ऐसी बात होगी। और फिर आगे चल के करीब ninety percent of the goods and services के इंपोर्ट एक्सपोर्ट तक इसे व्यापक बनाया जाए, ऐसा फाइनल फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बाद में हम साइन करेंगे। फिर दूसरा मुद्दा चल रहा है ministry of electronics and information technology यानी माइटी, उसके नीचे एक संस्था है centre for development of advance computing C-DAC, वो लेकर आई है डिज़ाइन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। वो कुल मिलाकर बात ऐसी है कि आप जानते हैं भारत ज़्यादातर ये जितने semiconductor, micro processor chips Taiwan से इंपोर्ट करता है। कोरोना लॉकडाउन में उसकी शॉर्टेज हो रही है, जिससे लेके हमारी car industry, mobile manufacturing, laptop manufacturing, हर एक को प्रॉब्लम आ रही है। तो ये सीडेक संस्था भारत की सब स्टार्टअप कंपनी, एमएसएमई कंपनी, बाकी सब डोमेस्टिक कंपनियों को फोर टू सिक्स परसेंट सब्सिडी या इंसेंटिव देगी कि तुम ये सब सेमी कंडक्टर और माइक्रो प्रोसेसर चिप भारत में बनाओ। So that is the design linked incentive scheme. फिर पॉवर्टी और ऑक्सफैम, अब वो तो बार बार अपना इनइक्वालिटी रिपोर्ट बनाते रहता है, तो अब उसने वापस एक रिपोर्ट जारी किया और भारत में ये हुआ वो हुआ सब लिखा है। If you have time you can read, otherwise वो वही सब पुरानी सब बातें चले कि करोड़पति बढ़ रहे हैं लेकिन असमानता बढ़ रही है, गरीब लोग और गरीब हो रहे हैं वगैरह। फिर मुद्दा चलता है ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट में भारत सरकार ने ये ड्राइवर की सीट पे एयरबैग तो कंपलसरी कर लिया था। उसके बाद अब बात ये हो रही है कि गाड़ी में जितनी सीट हो मिनिमम, अगर जो बड़ी वाली गाड़ी है तो छः सीट के अंदर एयरबैग्स होने चाहिए, ये ऐसे नियम बनने वाले हैं ताकि पैसेंजर सेफ्टी बढ़े। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है, ऐसा हर एक एयरबैग करीब five thousand to ten thousand rupee का आता है, तो अगर छः एयरबैग लगाओगे सिक्सटी थाउजेंड रुपी गाड़ी का प्राइस बढ़ जाए, तो क्या वो कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी खुद एब्जॉर्ब कर लेगी या कार का जो भी प्राइस है मान लीजिए दस लाख रुपए उसमें ओवर सिक्सटी थाउजेंड ऐड हो जाएंगे। So it will cause some implication for the automobile industry.
फिर कुछ इंश्योरेंस में मामला चल रहा था कि लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन एलआईसी, भारतीय जीवन बीमा निगम, तो उसको जो भी प्रॉफिट होता है उसमें से 90% प्रॉफिट तो वो अपने पॉलिसी होल्डर्स जिन्होंने लंबी वाली पॉलिसी ली हो कि वो नहीं मरे तो भी उसको प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट के रूप में रकम वापस मिले, उन सबको दे देता है, और बाकी 5% जो रकम बचे प्रॉफिट में से वो सरकार को डिविडेंड के रूप में दे देता है। लेकिन पिछले 2 साल से एलआईसी सरकार को डिविडेंड नहीं दे रही, शायद उसका कुछ ऐसा प्लान है कि अभी आईपीओ भी लॉन्च होगा, फिर ये जितना पैसा हमारे पास बचा है उससे कुछ नया बिजनेस एक्सपांशन करेंगे। लेकिन वो सब business general knowledge, ball by ball commentary not important, दिमाग खर्च नहीं करना है। इंटरनेशनल ट्रेड इंपोर्ट एक्सपोर्ट में अब तक तो हमने देखा था कि भारत कैसे जैसे रशिया से S four hundred air defence system purchase करता है, या फ्रांस से हमने Rafale jets fighter jet purchase किए। लेकिन इस बार नया हो रहा है कि भारत फिलीपींस को anti ship missile system export करेगा, जिससे अपनी ब्रह्मोस कंपनी को 375 मिलियन डॉलर्स मिलेंगे। तो ये क्या दिख रहा है कि आत्मनिर्भर के नाम पे भारत अब एक वेपन एक्सपोर्टर कंट्री भी बन रहा है। धीरे धीरे शुरुआत होती है, फिर भविष्य में हम भी ये इजराइल, रशिया, फ्रांस, अमेरिका जैसे बड़े एक्सपोर्टर बन सकते हैं वगैरह। इसके अलावा समाचार थे पॉलिटी, एथिक्स, वो भी देखते हैं। बट बिफोर दैट ये जो आप जानते हैं कि हर सोमवार रात 8 बजे मेरी Current Affairs की टेस्ट सीरीज होती है 20 क्वेश्चन की फ्री वाली। तो जनवरी वीक 2 में भी ये जो हुआ था लास्ट वाला, तो मैंने भी अटेम्प्ट किया और मैंने कुछ टिक नहीं किया, 0% टिक किया, तो भी मुझे 5% परसेंटाइल मिले। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो 3945 लोगों ने अटेम्प्ट दिए थे उसमें मेरा 5 परसेंटाइल है और मैंने 0 क्वेश्चन टिक किया, तो कुछ लोग मुझसे भी नीचे गिरे हुए हैं कि नेगेटिव में स्कोर होगा। तो ज़रा जल्दी से देख लेते हैं कि पब्लिक ने क्या सस्ती गलतियां की। कुछ टाइम पहले याद करो Current Affairs में हमने पढ़ा था आरबीआई का prompt corrective action framework for NBFCs, और उसमें बात क्या थी, वो वाले नियम डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी पर लागू होंगे। वो सरकारी NBFC, primary dealer, housing finance company, non deposit taking NBFC, उन सब पर लागू नहीं होंगे। तो आसान सा एमसीक्यू मैंने बनाया था कि ये जो prompt corrective action for NBFC हैं तो वो किस पर लागू होंगे, तो डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी पे लागू होंगे, बाकी सब पे नहीं होंगे। तो only 4 statement is correct, बाकी सब गलत है। लेकिन यहाँ पर अटेम्प्ट एक्यूरेसी इज 38%, यानी ये जितने 3-4 हज़ार लोगों ने ये टेस्ट दिया उसमें से 38% का करेक्ट हुआ और बाकी कितने 62% लोग तुक्के मारने में जवाब गलत हो गया। ऐसे और भी सब सस्ते प्रश्न कि ये national judicial appointment commission NJAC, उसका कानून बना था, फिर रद्द हुआ था, लेकिन उसका उद्देश्य क्या था? हाँ, तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जजों की सिलेक्शन, अपॉइंटमेंट, ट्रांसफ़र के बारे में उसकी सब बातें थी। तो all of the above are correct, लेकिन 48% लोग ही सही बोल पाए, बाकी सबका गलत हो गया। अगुड़ा जेल कहाँ पर है?
आंध्र प्रदेश में नहीं, लक्षद्वीप में नहीं, अंडमान निकोबार में नहीं, गोवा में है। और वो क्यों चर्चा में थी? क्योंकि वहाँ पोर्टुगीज़ ने सब फ्रीडम फाइटर्स को कैद करके रखा था और अभी ये सब इलेक्शन आ रहे हैं तो उसका म्यूजियम इनाग्रेट करें, ऐसा मेरे ख्याल से अमित शाह गए थे, हमने प्लेसेस इन न्यूज़ में पढ़ा था। तो इधर भी 54% लोगों के ही करेक्ट हुए, तो कितने सारे लोगों का तुक्का गलत हो गया। फिर इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट बिल 2021, उसमें क्या सेलिएंट फीचर्स हैं? एक तो बात थी Aadhaar card will be linked with voter ID on voluntary basis, स्वैच्छिक रूप से, कंपलसरी जबरदस्ती अनिवार्य रूप से नहीं, तो फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग। फिर दूसरा कि only citizen who have completed 18 years on first January will be eligible, गलत, वो तो कुछ साल में 3 या 4 बार ऐसा कट ऑफ डेट तय होगा और उतने में आपका 18 कंप्लीट हुआ तो उस साल की इलेक्शन लिस्ट में आपको वोटर लिस्ट में डाल देंगे। So second is also wrong. और तीसरा कि spouses of arm force personnel will be, uh, as service voter, वो सही है। पहले सिर्फ वाइफ लिखता था, लेकिन अगर फीमेल ऑफिसर है और उसका हस्बैंड तो उसको सर्विस वोटर नहीं गिनते थे, तो वो तो करेक्ट किया गया। तो only third statement is correct. अब पॉलिटी में ऐसे जो बड़े-बड़े मामले हैं जो कि ये सब प्रीलिम और mains दोनों के लिए काम की चीज़ है, तो पता होना चाहिए, हमने पढ़ा था। सिर्फ 51% लोग करेक्ट कर पाए, मतलब 49% लोगों के जवाब गलत हो गए। ऐसा ये ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जो सिक्स शेड्यूल में सेटअप की जाती है, ये सब कुछ सिलेक्टेड नॉर्थ ईस्ट स्टेट में, तो उसके पास लेजिस्लेटिव पावर भी होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर भी होते हैं और जुडिशियल पावर भी होते हैं। So all three are correct, only 51% could get it right. ये वाली चीज़ चर्चा में क्यों थी? वो लेह लद्दाख के अंदर भी उनके लोग बोले कि हमको भी ऐसा सिक्स शेड्यूल वाला ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल चाहिए, वो पूरा मामला हमने पॉलिटी Current Affairs में देखा था। मल्लू पेरियार डैम के बारे में सही वाक्य ढूंढो। पेरियार नदी पर है, वो तो सही है। ये डैम आज़ादी के बाद बनाया, गलत, वो तो आज़ादी से पहले बनाया था और ब्रिटिश ट्रीटी और उसकी सब धमाल चलती रहती है, तो ये भी सिर्फ 68% लोग करेक्ट कर पाए। अब जिन जिन लोगों ने ये वाली टेस्ट में कम से कम 40 मार्क्स में से 25, मतलब आधे से थोड़े ज़्यादा सही मार्क्स वो बटोर पाए, उन सबको बधाई। वैभव, अमनप्रीत, चंद्रू, अयान, कार्तिक, कृतांक, संजीव, एरोन, भारद्वाज सिंह, नर्मदा, कंचन, अजय, मोहित, तेजस, अरहान, सीतांशु, अश्विनी, अनु, आशु, सौरव, अनिल, अमित, सौम्यश्री, ये सब लोग जो नीचे से 25 या उससे ज़्यादा उनके मार्क्स हुए। और टॉप 15 अगर बात करें कि जिनके सभी सही हो गए, हितेश 40 मार्क्स, फिर भूष, विकास, देवेंद्र, गौरव, अनुराग, पुलकित, तनिमा, वैभव, संतोष, विद्या, हर्षित, गौरव, अनुज, उमेश एंड अदर्स।
तो ये अपनी टेस्ट जो सोमवार रात आठ बजे होती है, आज भी होगी। इफ़ यू आर इंटरेस्टेड ये वाले लिंक पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री अनलॉक कोड यूज़ करें Mrunal.org। उसके अलावा भी अलग अलग टेस्ट होते रहते हैं। UPSC, Unacademy Combat, जहाँ पर सब रविवार सुबह ग्यारह बजे होती है। ये वाली मेरी टेस्ट सोमवार शाम को होती है, मंगलवार सुबह हिस्ट्री की वो टेस्ट होती है, and so many things. So if you are interested you can join it. Registration link नीचे दिया है डिस्क्रिप्शन में। आगे बढ़ते हैं पॉलिटी और उसमें राइट्स इशू। अब कुल मिला के लंबी चौड़ी जो बात है वो ये है कि सरकार ने, यूनियन गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट शपथ पत्र डाला कि वैक्सीन लेना कंपलसरी नहीं है, ऐसी कोई जगह नहीं जहाँ पर जाने के लिए कि वैक्सीन कार्ड इज़ मैंडेटरी। हालांकि असल में ऐसा नहीं है। आप पाएंगे कि जैसे महाराष्ट्र राज्य सरकार ने तो बोला है कि कोरोना वैक्सीन सर्टिफिकेट नहीं होगा तो लोकल ट्रेन में चढ़ने नहीं देंगे, और केरला सरकार ने बोला है कि जिसने टीका नहीं लगवाया तो उसको कोरोना हुआ तो उसका फ्री में इलाज स्टेट गवर्नमेंट नहीं होने देगी। तो वो सब राइट्स इश्यू चल रहे हैं। फिर मुद्दा इंटरनेशनल रिलेशन, तो इंडिया नेपाल, उसमें बात क्या है, ये नेपाल और बाजू में ये उत्तर प्रदेश और ये उत्तराखंड। अब ये उत्तराखंड और नेपाल के बीच कुछ इलाके हैं, लिपुलेख पास, काला पानी, तो दोनों ही भारत देश और नेपाल देश दोनों बोले कि हमारा इलाका है। अभी भारत सरकार ने बोला है कि हम वहाँ पर कुछ हाईवे चौड़े करेंगे, तो नेपाल सरकार ने भारत को चेतावनी दे रही है कि यहाँ पर सड़क निर्माण मत कीजिए। दूसरा मुद्दा है पाकिस्तान, और उसकी Economy में तो हमेशा क्राइसिस चलती रहती है। तो अब उन्होंने ये कहा है कि we will give permanent residency scheme. वो ऐसा है Spain, Portugal, Sweden, Norway, Netherland, ऐसे बड़े देश क्या करते हैं कि विदेशियों से इन्वेस्टमेंट हासिल करने के लिए ऐसा बोलते हैं कि अगर आप इतने लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट हमारे यहाँ करेंगे देश में तो हम आपको परमानेंट वीजा, सिटीजनशिप सब कुछ दे देंगे। तो पाकिस्तान भी ऐसा ऑफर कर रहा है कि वेल्दी फॉरेन नेशनल फ्रॉम, चाहे वो अफगान हो, चाइनीज़ हो, या फिर ऐसे सिख लोग हों जो अमेरिका या कनाडा में रहते हैं, तो वो सब लोग आएँ और हम उसको सब ये सब वीज़ा वगैरह में मदद करेंगे। उसके अलावा इंटरनेशनल रिलेशन में करीब दो दिन से वही चल रहा है कि रशिया, यूक्रेन, अमेरिका, वो रोज़ का चल रहा है। कुछ नई बड़ी बात होगी तो देखेंगे, अदरवाइज नो। फिफ्टीन जनवरी को आर्मी डे के रूप में मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि उस दिन भारत के जनरल के एम करियप्पा, जो बाद में फील्ड मार्शल भी बनेंगे, उन्होंने अंग्रेज़ों से इंडियन आर्मी की कमान अपने हाथ में ली थी इन 1949, इसलिए हम उसे आर्मी डे के रूप में मनाते हैं। और ये 2022 में जो आर्मी डे मनाया गया उसमें खास बात क्या है, नया यूनिफॉर्म आया। अब वैसे आर्मी के अलग-अलग यूनिफॉर्म होते हैं कि जब युद्ध नहीं है, शांति है, ऐसे इलाके में पोस्टिंग हो तो ऑलिव ग्रीन कलर का यूनिफॉर्म होता है। फिर ये परेड और, अ, पार्टी वगैरह में उनका अलग सेरेमोनियल यूनिफॉर्म होता है। And lastly there is combat uniform, नया वाला डिज़ाइन किया है किसने, National Institute for Fashion Technology. उसमें खास बात क्या है, यह पैटर्न देखिए, जैसे वो डिजिटल फोटोग्राफ्स को बहुत ज़्यादा जूम इन करे तो कैसा पिक्सलेट हो जाता है, ऐसी ये डिजिटल पैटर्न है। और फिर इसमें क्या खास बातें हैं, सब कॉटन पॉलिएस्टर का रेशियो सेवेंटी थर्टी है, जल्दी वो सूख जाता है, कंफर्टेबल है, लाइट वेट है, और ये शर्ट के नीचे एक टी शर्ट होता है तो शर्ट जैकेट के रूप में है वगैरह, बहुत सारी चीज़ें। If you are preparing for this CDS exam तो फिर उसके इंटरव्यू स्टेज पे पता होना चाहिए कि क्या खास बात है। कॉलम्स में कुछ खास जाने लायक, वो विराट को टेस्ट मैच की कैप्टनसी उसने छोड़ी या उसको ज़बरदस्ती छुड़वाई गई और वो सब चल रहा है, कुछ खास काम का नहीं। डिजिटल पॉल्यूशन, मतलब वो सब ऑनलाइन ट्रोलिंग और ये सब घृणा की भावना। पंजाब इलेक्शन से पहले उसमें सब बातें करनी चाहिए कि फ्री इलेक्ट्रिसिटी नहीं, लेकिन एपीएमसी मंडी को रिफॉर्म करें, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को डेवलप करें, वही सब मुद्दे हैं। थोड़ा और डेटा दे के बता रहा है, लेकिन हमने ऑलरेडी इतना माल बटोर लिया एग्री, एग्रीकल्चर टॉपिक्स के लिए कि ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टीन हंड्रेड का भी पूछे वर्ड्स में तो हम लिख सकते हैं, सो नॉट मच बेनिफिट. वो ये इंडिया ग्रीन ड्रिल, वही सब क्या क्या प्रॉब्लम आएंगे ग्रीन एनर्जी में, वो पहले भी हम देख चुके हैं, लेकिन आप पढ़ सकते हैं अपना इंग्लिश इंप्रूव करने के लिए। पेज ट्वेल्व एक्सप्लेन सीरीज में वो डबल इंजन, मतलब योगी सरकार और मोदी सरकार मिलके सब विकास करे, वो पॉलिटिक्स की सब बातें कुछ खास एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जानने लायक नहीं। दूसरा था कि कोरोना में कुछ दो नए ड्रग्स को अप्रूव किया गया, बेरिसिटिनिब एंड सोट्रोविमानिब, लेकिन मुझे कुछ इतना जोरदार काम का नहीं लगता कि बहुत चर्चा में आ जाए। अब ऐसा तो रोज़ पच्चीस ड्रग अप्रूव होती रहेगी तो क्या लेके बैठे रहेंगे। आगे बढ़ते हैं एथिक्स, और एथिक्स में एक मुद्दा है value education and role of parent and society वगैरह। इसमें बात ऐसी है कि ईसाई धर्म के पोप फ्रांसिस ने ये कहा है कि आजकल नौजवान पीढ़ी काफ़ी स्वार्थी हो गई है, उनको सिर्फ अपना दिखता है, उनको कोई जिम्मेदारी निभानी नहीं, इसलिए वो बच्चा पैदा नहीं करते और उसकी जगह वो कुत्ते बिल्लियाँ पाल लेते हैं। अब फिर उसकी सब कॉलम्स आई थी कल, वो सोचने लायक मुद्दे क्या है। जापान साउथ कोरिया में हमने आगे पढ़ा था कि वहाँ या तो लोग शादी नहीं करते या फिर बच्चे पैदा नहीं करते क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगा हो गया बच्चा का सब पढ़ाई लिखाई, तो उनकी ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग पॉपुलेशन है वो आबादी बूढ़ी हो रही है, जिसके चलते वर्कर की शॉर्टेज है और Economy को बहुत प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, फैक्ट्री वाले कहीं और दूसरे देशों में जा रहे हैं। हमने आगे देखा था कि कैसे चीन की सरकार भी, उन्होंने पाया कि सिंगल चाइल्ड पॉलिसी के चलते सब आबादी अपनी बूढ़ी हो गई, नए लोग कम हैं, तो वो भी युगलों को प्रोत्साहन दे रहे कि एक से ज़्यादा बच्चे पैदा करो वगैरह। अब उसके काउंटर आर्ग्यूमेंट में क्या चलेगा, ये सब कॉलम्स में काउंटर आर्ग्यूमेंट दिए थे कि ये सब बच्चों की पढ़ाई लिखाई वो बहुत महंगी हो गई है और जो मदर है उसकी नौकरी और करियर पर भी वो सब असर करता है, और पहले इतना महामारी प्रदूषण नफरत फैली हुई है, तो कोई ऐसी सेफ एंड क्लीन प्लेस तो है नहीं कि बच्चे पैदा करें। वो डिपेंड करता है कौन सी चीज़ पे आप चर्चा कर रहे हैं, एंड अगर अकॉर्डिंगली एथिक्स या निबंध में लिखने की नौबत आए। एथिक्स में ही आगे बढ़े, स्पोर्ट एथिक्स। मित्रों एक कहावत है, प्राइड कम्स बिफोर फॉल, यानी सबसे पहले आदमी में घमंड आता है और उसके बाद उसका पतन आता है।
जैसे कि ये जोकोविच, अब वो ऑस्ट्रेलिया में आया कि मैं तो टीका नहीं लूँगा कोरोना वैक्सीन और फिर भी मुझे टूर्नामेंट खेलने दो, और फिर विरोध हो रहा था। अल्टीमेटली सरकार ने उसका वीज़ा रद्द किया और उसको वापस भेज दिया। तो प्यार मोहब्बत से एक टीका लगवा लेते तो क्या ही लुट जाने वाला था, just for the safety of his own sports fans and fellow colleagues in the sport tournament. फिर मुद्दा चल रहा है सावित्री बाई फूले, जो महाराष्ट्र में उन्होंने बहुत एजुकेशन का काम किया था अंग्रेज़ों के ज़माने में। तो उनके साथ एक और भी मुस्लिम फीमेल टीचर थी फातिमा शेख, उसका भी काफ़ी योगदान था, लेकिन उसको मतलब इतनी हिस्ट्री में, हिस्ट्री में वो चर्चा नहीं हो रही, ऐसी कॉलम थी। आजकल हम पाते हैं ये फ्रीडम स्ट्रगल के नाम पे जो कम मशहूर हैं ऐसे लोगों के बारे में भी पूछते हैं, तो हमने जान लिया फातिमा शेख कौन थी, first Muslim female teacher from Pune and she was a contemporary of Savitribai Phule. History culture में एक और चीज़ चलिए, सम्राट अशोक जो मौर्य राजा थे, अब उनकी पूरी वो सब आप देख लेना एनसीईआरटी में से। 2015 में बिहार की बीजेपी यूनिट ने उसका 2020, 2320 वाला बर्थडे मनाया। यूनियन गवर्नमेंट ने पोस्टल स्टैम्प भी जारी किया। अभी आजकल क्यों चर्चा में चल रहा है, ये यूपी इलेक्शन आ रहे हैं तो वो एक ओबीसी राजा था ऐसा बोल के सब पॉलिटिकल पार्टी उसको अप्रोप्रिएट करने की कोशिश करें। फिर ज्योग्राफी डिजास्टर, ये है ऑस्ट्रेलिया, बाजू में न्यू कैलेडोनिया, उसके बाजू में कुछ देश है टोंगा, और वहाँ पर समंदर के अंदर ज्वालामुखी फट गया, जिसके चलते ये, ये देखो ऑस्ट्रेलिया इधर है, तो ऑस्ट्रेलिया के ईस्टर्न साइड में क्या आएगा, पृथ्वी गोल है तो उसके ईस्टर्न साइड में आएगा अमेरिका, और अमेरिका का एक स्टेट है हवाई, तो वहाँ तक उसकी लहरें सब गई होंगी और सब सुनामी जैसा अनुभव हुआ सब। तो प्लेसेस इन न्यूज़। फिर पर्सन इन न्यूज़ में स्पोर्ट्स में लक्ष्य सेन, उसने ये इंडियन ओपन सुपर 500 का बैडमिंटन टूर्नामेंट जीता। तो ये था आज का न्यूज़पेपर, और बाकी तैयार हो जाइए आज रात को Mrunal's Monday current affairs 20 question की test series. Registration link is in description, free unlock code is Mrunal.org.